नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण पटवा और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं West Central Railway Jabalpur Railway Apprenticeship भर्ती 2021 की, जिसमें आपकी योग्यता दसवीं एंड आईटीआई, एनसीवीटी, एससीवीटी से पास आउट होने चाहिए। इसमें जो है ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है एलिजिबल है। कुल पोस्ट जो है 561 है। तो हम जो है Notification के जरिए आपको जनरल इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि हमारे द्वारा जो भी नॉलेजेबल वीडियो पोस्ट किया जाता है वह आपको हर पल मिलती रहे। इस तरह आपको मैं Notification के जरिए जो है कुछ कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन जो है मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो यह जो है Notification आप देख रहे हैं, जिसमें जो है ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ तिथि 28/1/2021 से शुरू है और ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि 27/2/2021 है, यानी आपके पास जो है एक माह का समय आवेदन करने के लिए दिया हुआ है। यहाँ पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर में अप्रेंटिस एक्ट 1961 तथा अप्रेंटिस नियम उन्नीस सौ बासठ के अधीन जो है 561 पोस्ट जो है निकाला गया है। टोटल पोस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्रेड डीजल मैकेनिक का कैटेगरी वाइज यहाँ पे नंबर ऑफ स्लॉट और सीट्स कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पे ट्रेनिंग ड्यूरेशन जो है वो भी यहाँ पे उल्लेख किया गया है। क्वालिफिकेशन आपका दसवीं plus ITI pass in relevant trade के साथ होना चाहिए। यहाँ पे जो है diesel mechanic, electrician, welder gas and electronic, machinist, fitter, turner, wireman, mason, carpenter, painter, grinder, florist and landscaping, pump operator, cam mechanic, horticulture assistant, electronics mechanic, information communication technology system maintenance, COPA, stenography Hindi और स्टेनोग्राफी इंग्लिश दोनों के लिए जो है यहाँ पे निकला हुआ है। Apprentice food production general, apprentice food production vegetarian, apprentice food production cooking, hotel clerk और digital photography assistant, front officer manager, computer network technician और साथ ही चेचे management assistant, secretary assistant, housekeeping, health sanitary inspector, dental laboratory technician. इस तरह जो है टोटल 31 स्टेट के लिए जो है टोटल पोस्ट 561 सभी कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पे उल्लेख किया गया है। 561 पोस्ट टोटल है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे विवरण दिया हुआ है और साथ ही आपका जो है क्वालिफिकेशन और ट्रेनिंग ड्यूरेशन ईयर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसका आप लोग अच्छे से अवलोकन कर लीजिएगा और बहुत बड़ी वैकेंसी आई है अप्रेंटिसशिप वालों के लिए। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि रेलवे ग्रुप डी के भर्ती में जो है आपको 20 परसेंट जो रेलवे अप्रेंटिसशिप से किए रहते हैं उनको 20 परसेंट का आरक्षण मिलता है ग्रुप डी की भर्ती में। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा सुनहरा मौका है, यहाँ आप लोग आवेदन करें और इस नोटिफिकेशन भर्ती का जो निकला है उसका लाभ उठाएं। आयु सीमा की हम बात करें तो एक एक दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष होनी चाहिए तथा चौबीस वर्ष पूर्ण नहीं होना चाहिए, चौबीस वर्ष से कम होना चाहिए। और शैक्षणिक योग्यता जो है अभ्यर्थी को पचास प्रतिशत अंकों के साथ दसवीं परीक्षा अथवा इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। साथ ही अभ्यर्थी N C V T, S C V T से मान्यता प्राप्त औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान से संबंधित ट्रेड में I T I उत्तीर्ण होना चाहिए। प्राचार्य द्वारा जारी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा। प्रत्येक उम्मीदवार को आवेदन करने से पूर्व नई website ApprenticeShipIndia dot O R G N A P S portal पर पंजीकृत करना अनिवार्य है। जिन उम्मीदवारों ने पूर्व website apprenticeship dot government dot in पर पंजीयन कर लिया है वे नई वेबसाइट में अपनी प्रोफाइल अपडेट कर ले। पंजीकरण करते समय पोर्टल में उम्मीदवार का नाम, पिता का नाम एवं जन्मतिथि, कक्षा दसवीं परीक्षा अथवा उसके समकक्ष परीक्षा प्रमाण पत्र में दर्ज वर्तनी के अनुसार ही हो, जिसमें भविष्य में किसी भी प्रकार की असुविधा न हो। पंजीकरण के उपरांत अभ्यर्थी को अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी टैब में establishment name DRM office West Central Railway Jabalpur, यहाँ पे जो है इस्टेब्लिशमेंट का कोड दिया हुआ है, को संबंधित ट्रेड कोर्स में अप्लाई करना होगा, जिसका प्रिंट आउट दस्तावेज सत्यापन के समय इस कार्यालय में प्रस्तुत करना होगा। यहाँ पे जो उम्मीदवार आवेदन करना चाहते हैं उनको जो है ApprenticeShipIndia dot O R G नई साइट पे आपको जो है अपना प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करना है, उसके बाद ही जो है अप्लाई करना है। और आपको जो है दो जगह अप्लाई करना है, एक जो अप्रेंटिसशिप इंडिया का जो नया साइट है वहाँ पे आवेदन करना है, और वहाँ पे आवेदन करने के बाद जो एमपी ऑनलाइन का जो साइट है उस पर भी आपको आवेदन करना है, दो जगह आवेदन करना है। यदि आप वहाँ करते हैं और एक जगह करते हैं और एक जगह नहीं करते हैं तो इस कंडीशन में जो है आपका फॉर्म निरस्त हो सकता है। यहाँ पे स्पष्ट देख सक, देख सकते हैं कि संबंधित ट्रेड में अप्लाई करना होगा, जिसका प्रिंट आउट दस्तावेज सत्यापन के समय इस कार्यालय में प्रस्तुत करना होगा। उसका जो आप लोग अप्लाई करेंगे उसका जो है प्रिंट आउट आपको दस्तावेज सत्यापन में जमा करना होगा, तो इसका ध्यान दीजिएगा। और जो अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन हंड्रेड परसेंट पूर्ण नहीं कर चुके हैं या जो अपना आईटीआई अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन का एक लिंक दे दूंगा, उसके माध्यम से जो है अपना प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चयन प्रक्रिया के अंतर्गत जो है आपको अप्रेंटिस एक्ट उन्नीस सौ इकसठ के तहत प्रशिक्षण हेतु योग्य उम्मीदवारों का चयन हाई स्कूल या दसवीं की परीक्षा में प्राप्त अंकों के प्रतिशत पर आधारित होगा। इस चयन प्रक्रिया में लिखित परीक्षा, साक्षात्कार, मौखिक परीक्षा नहीं ली जाएगा। आपका जो है यहाँ पे चयन जो होगा मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा। दसवीं और आईटीआई के दोनों को मिला के जो है आपका शॉर्ट लिस्ट तैयार किया जाएगा। यहाँ पे जो है चयन के उपरांत दस्तावेज सत्यापन के समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाना है इसका उल्लेख यहाँ पे किया गया है। इसको आप लोग भली भांति पूर्वक देख लें। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा, रेलवे अप्रेंटिसशिप या कहीं भी अप्रेंटिसशिप अभी हो रहा है, सिर्फ एक वर्ष के लिए ही हो रहा है। तो यहाँ पे रेलवे बोर्ड के पद क्रमांक जो भी अनुसार केवल एक वर्ष के प्रशिक्षण दिया जाएगा। तद उसके उपरांत जो है रेल संगठन में प्रशिक्षण प्राप्त होने के पश्चात प्रशिक्षकों द्वारा रेलवे में रोजगार देने के लिए कोई दावा नहीं कर सकते। अन्य शर्तों में जो है इस प्रकार दिया हुआ है। अन्य शर्तों को आप लोग अच्छी तरह इस Notification को है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जो है डाउनलोड करके आप लोग अच्छी तरह से इसको देख लीजिएगा, उसके बाद ही आवेदन कीजिएगा। यहाँ पे जो है आवेदन करने का तरीका बताया गया है कि किस तरह आपको आवेदन करना है। यहाँ पे M P online dot government dot in पर पोर्टल पर जाना है। होम पेज में जाकर नागरिक सेवा में आवेदन या न्यूनतम सूचना पर क्लिक कर आवेदन कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे आपको जो है वही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिलअप करना है जो आपके साथ भविष्य में कम्युनिकेशन हो सके, आपका जो है चालू हालत में होना चाहिए। वही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर इस्तेमाल कीजिएगा और माध्यम से आपको जो है पत्राचार नहीं किया जाएगा। और साथ ही यहाँ पे एक और निर्देश दिया गया है, उम्मीदवार यह सुनिश्चित कर ले कि उम्मीदवार का नाम, पिता का नाम की वर्तनी एवं जन्मतिथि हाई स्कूल प्रमाण पत्र में दर्ज नाम के अनुरूप ही होना चाहिए एवं अन्य समकक्ष प्रमाण पत्रों में भी दर्ज जानकारी समान होनी चाहिए। यदि किसी भी प्रकार की भिन्नता पाई जाती है तो उम्मीदवारों की उम्मीदवारी निरस्त की जा सकती है। सभी सर्टिफिकेट जो है आपका सेम होना चाहिए, उसमें आपका नाम, पिता का नाम, जो भी डेटा है सेम होना चाहिए। यदि उम्मीदवार एक ही ट्रेड के लिए एक से अधिक आवेदन अलग-अलग विवरणों के साथ भिन्न-भिन्न ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के साथ करते हैं तो ऐसे उम्मीदवारों का आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। आप लोग जो है किसी भी एक ट्रेड के लिए ही आवेदन कर पाएंगे। अलग-अलग ट्रेड के लिए आवेदन यदि आप करते हैं तो आपका आवेदन जो है निरस्त हो सकता है। किसी एक ट्रेड के लिए आपको आवेदन करना है। और साथ ही आवेदन पत्र में उम्मीदवार द्वारा N A P S portal registration number जो कि ए से शुरू होता है दर्ज करना अनिवार्य है। उम्मीदवार की N A P S portal registration profile hundred percent पूर्ण होनी चाहिए। एक विशेष तौर पे इसको ध्यान देना है आप लोग को। हंड्रेड परसेंट पूर्ण होने के बाद ही जो है आपको आवेदन करना है। और साथ ही आवेदन में त्रुटि होने पर सुधार, सुधार का भी यहाँ पे एक टाइम दिया हुआ है। और साथ ही जो आप लोग जो आवेदन करेंगे उसमें किस किस दस्तावेजों की ज़रूरत होगी यहाँ पे दिया हुआ है। और अभ्यर्थी के लिए समान निर्देश दिया गया है। आवेदन हेतु प्रारंभिक तिथि 28/1/2021 से शुरू है और अंतिम 27/2/2021 को रात तेईस उनसठ बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। त्रुटि सुधार हेतु प्रारंभ तिथि एवं अंतिम तिथि अभ्यर्थी दिनांक 28/2/2021 से 2/3/2021 तक रात तेईस उनसठ बजे तक आवेदन में त्रुटि सुधार करा सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे जो है एमपी ऑनलाइन द्वारा पोर्टल शुल्क के रूप में सत्तर रुपये और सौ रुपये नॉन रिफंडेबल जो अभ्यर्थियों को ऑनलाइन भुगतान करना होगा। फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार का दिक्कत होता है तो इस यहाँ पे एक नंबर भी दिया हुआ है, जिसमें सुबह दस से बजे से शाम को पाँच बजे तक जो है आप लोग संपर्क कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे इस Pdf के अंदर जो है फॉर्मेट्स दिया हुआ गया आप लोग caste certificate, E W S certificate, medical fitness का, तो इसके अनुरूप ही जो है आपको बनाना होगा। तो इस तरह जो है आप इस Pdf को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड करके अच्छी तरह से देख लीजिएगा। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि रेलवे से जो लोग अप्रेंटिसशिप करते हैं उनका जो जाति प्रमाण पत्र है वो सेंट्रल का होना चाहिए और साथ ही छः माह का पुराना, छः माह से ज़्यादा का पुराना नहीं होना चाहिए। इसमें दिया हुआ है, आप लोग इसको अच्छी तरह से देख लीजिएगा। विज्ञापन को मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। साथ ही आपको जो है ऑनलाइन किस तरह आवेदन करना है इसका वीडियो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा जल्द ही। और आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक जानकारी पहुंच सके। आप सभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज से ज़रूर जुड़ें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। जो भी इस वीडियो के अंदर जानकारी दिया गया है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।